पिछले वीडियो में हमने जाना कि धर्म क्या होता है इस वीडियो में हम जानेंगे कि धर्म के लिए कौन-कौन से आवश्यक तत्व होने चाहिए जिसके बिना धर्म अधूरा है तो आज का हमारा टॉपिक है धर्म के आवश्यक तत्व सबसे पहला तत्व है अनुस्थान कि धर्म में अनुस्थान होने ज़रूरी है जैसे हिंदू धर्म में यग्य होते हैं हवन होता है आरती होती है क्रिश्चन धर्म में जिसे स्क्राइज के साबने केंडल जलाई जाती है क्रिस्मस धर्म 25 दिसमर को सांटा क्लाउस किफ देते हैं तो क्रिश्चन धर्म में किफ देने की परंपरा है हिंदू धर्म में नवरात्री में नौक कन्याओं को भुजन कराये जाता है उनका आश्यवाद लिया जाता है तो ऐसे अनुस्टान जो है वो हर धर्म में होते हैं और अनुस्टान सबसे पहला आवश्यक्ता तो है किसी भी धर्म के लिए दूसरा है अनुभूतिया धर्म में अनुभूतिया भी होनी चाहिए अनुभूतिय से ताथ पर धर्म में जैसे आस्था है विश्वास है और धर्म के प्रती हमारी भक्ति है हमारे भाव है तो ऐसी अनुभूतिया जैसे हमारे मन में विश्वास बड़े होनी चाहिए तीसरा अवशक्तत्त है विश्वास हमारा विश्वास है उस शक्ति पर जो अलोकिक है अलोकिक शक्ति पर विश्वास देवी देवताओं पर विश्वास के उन्होंने ही हमें बनाया है वो ही हमारे आगे बढ़ाएंगे वो ही हमारी कठिनायों को दूर करेंगे समस्याओं को दूर करेंगे हमें अपने कर्म का फल देंगे तो ऐसा विश्वास जो है वो धर्म के लिए बहुत ही ज़रूरी है अगर विश्वास नहीं है तो वो आस्तिक नहीं नास्तिक कहलाता है हर धर्म में संगठन पाया जाता है वो संगठन उस धर्म की विशिष्ट क्रियाओं को निर्देशित करता है मतलब विशिष्ट क्रियाइं करता है जैसे हिंदु धर्म में कुमकुम का तिलक लगाने की चावा लगाने की प्रता है किसी भी कार्य किसी भी सुब कार्य पर जाते हैं तो दही और गुड किलाया जाता है तो क्रिश्टन धर्म में ऐसे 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 किया जाता है हिंदु धर्म में हाथ जोड़े जाते हैं बगाने के सामने प्रातना की जाती है हर धर्म के कुछ प्रतीक होते हैं जैसे हिंदु धर्म का प्रतीक है ओम मुस्लिम धर्म का प्रतीक है 786 इसाई धर्म का प्रतीक है क्रोस तो हर धर्म में कुछ न कुछ प्रतीक चिन ओते हैं उन प्रतीक चिनों के अधारपधी हम ये जान पाते हैं कि ये विक्ति जो है वो ही इंदु धर्म से है मुस्लिम धर्म से है इसाई धर्म से है जैन धर्म से है बहुत धर्म से कौन से दर्म से है और धर्म के प्रतीक के अलवा परानिक गाथाई भी होती है हर धर्म में जैसे गंगा नदी जो भारत में सबसे पवित्र नदी बानी जाती है तो गंगा नदी के बारे में पौरानिक कता हैं कि ब्रगु रिशी जो थे वो स्वार्ग गए और स्वार्ग में जाकर उन्होंने देवी गंगा से कहा क्या धर्ती पर पधार यही तो देवी गंगा ने जवाब दिया कि उनका प्रवा जो है वो अतितिव्र है उस प्रवा को धर्ती जेलने के लिए तैयार नहीं है तो ब्रगु रिशी ने कहा कि धर्ती पर महादेव हैं जो आपके प्रवा को रोक लेंगे तो गंगा जो है स्वर्ग से शिवजी के जटा में आती है और जटा से वो धर्ती पर आती है तो ऐसी पौरानिक गाथाएं जो है वो हर धर्म में होती है फिर चटा है निशेद धर्म में कुछ निशेद होते हैं जैसे चोरी न करना चोट न पहुचाना हिंसा न करना पाप न करना बुराई न करना बड़ों का अपमान न करना चोटों को मारना नहीं बच्चों और महिलों बुजर्गों पर हात न उठाना तो ऐसे कुछ निशेद होते हैं जो हर धर्म में होते हैं अब सात्वा है धार्मिक संस्तरण धार्मिक संस्तरण से मेरा मतलब हर धर्म में धर्म के अरुसार संस्तरण पाए जाते हैं जैसे पंडित जो पूजा करता है उसका इस्तर उप्पा होता है और उसी मंदित के सफाई करने वाला विक्ति का इस्तर थोड़ा निम्ध होता है तो इस तरह से धार्मिक संस्तरण पाए जाता है तो हिंदु धार में जैसे तरह देखे तो पंडित का स्तर सबसे उचा होता है उसके बाद सब के स्तर नीचे होते हैं तो यह थे कुछ आवशक तत्तु जो धर्म में होते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक केजिए चैनल को सब्सक्राइब क कीजिए और जितना जादा हो सके इसे शेयर कीजिए थैक्स फॉर वाचिंग